Good morning, dear children. Children, take out your EVS2 textbook and take out page number 46. Today, we are going to finish the chapter number 12th explanation. Okay? अभी तक हमने देखा था, हमें पढ़ा था कि दिल, दिलेर खान अटैक करते हैं, ओके, और मुरारबाजी वो उसका डटकर सामना करते हैं। और लेकिन दिलेर खान के तरफ से जो कैनन बॉल्स यानी तोप के गोलों का जो अटैक होता है उससे माची जो एक रहती है फोर्ट की वो गिर जाती है और जो दिलेर खान के ट्रुप्स है they capture the lower part of the fort, but the upper part was still in Marathas coverage, so they fought very bravely. Okay, अभी हम देखेंगे आगे क्या हुआ है। Page number 46, last para. Murarbaji followed them in hot pursuit, यानी बहुत टफ फाइट दी। With his troops he entered the camp of Diler Khan and wrought havoc there. और अपने ट्रूप्स के साथ ये कहाँ पर गए? कैंप ऑफ, जहाँ पर दिलेर खान का कैंप था। एंड रोट हैवॉक, यानी वहाँ पर तहस नहस कर दिया उन्होंने। What is the meaning of havoc? तहस नहस कर देना। The enemy troops were in flight and the Marathas in pursuit. यानी जो एनिमी ट्रूप्स थी, यानी दिलेर खान की जो आर्मी थी वो कैसे थी? वो भाग रही थी, इनसे डर कर तेज़ी से भाग रही थी, जैसे हवे में भागना बोलते हैं ना, तेज़ी से, बहुत fast. And the Marathas in pursuit, pursuit यानी पीछा कर रही थी, किसका? एनिमीज ट्रूप्स का। Cries and shouts filled the whole camp. In great hurry Diler Khan mounted his elephant mounted his elephant and look ahead. और उतने में क्या हुआ, दिलेर खान कहाँ पर, उन्होंने अपने वो एलिफेंट पे जाके बैठे। You can see here on page number 47, you can see the picture. Diler Khan sat on his elephant. There was Murarbaji hacking the soldiers to pieces. और उन्होंने देखा कि मुरारबाजी क्या कर रहे हैं, सभी जो उनके दिलेर खान की जो आर्मी थी, उनके जो सोल्जर्स थे, उनको वो मार रहे हैं। हैकिंग यानी एक्सप्लॉइट, यानी वो फटाफट फटाफट सबको मार रहे हैं। His sword moved like lightning, lightning cut throats, broke head, heads and pierced the hearts of the enemy. और उनकी जो स्वॉर्ड थी यानी उनकी जो तलवार थी वो ऐसे एकदम तेज़ी से जा रही थी, दुश्मनों के गले काट रही थी, सर काट रही थी और उनके सीने में जाके लग रही थी। No one could stop him और hold him in a check. कोई भी मुरारबाजी को रोक नहीं सकता था। Diler Khan watched in admiration his great deeds of bravery. Even though Diler Khan was enemy of Murarbaji, दुश्मन थे, लेकिन फिर भी उनकी ब्रेवरी पे, उनकी लॉयल्टी पे, उनकी ऑनेस्टी पे, उनकी बहादुरी पे दिलेर खान को बहुत नाज हुआ।
Now next, Murarbaji incomparable valour. Valour पता है आपको, ब्रेवरी। इनकम्पेरेबल यानी किसी के साथ भी कंपैरिजन नहीं हो सकता। Seeing Diler Khan, Murarbaji asked his troops to attack in full force and himself advanced towards Diler Khan. Now, Murarbaji की ये सब बहादुरी देखकर दिलेर खान ने क्या बोला अपने ट्रूप्स को कि फुल फॉर्म में, फुल फोर्स, पूरी ताकत के साथ अटैक करो। और वो कहाँ पर, किसके तरफ मुड़े? दिलेर, अ, कि, दिलेर खान की तरफ। Whoever tried to obstruct him cut to pieces. कोई जो कुछ भी बीच में आ रहा था मुरारबाजी के, that person was cut into pieces, that soldiers cut was cut into pieces. The Mughal troops at last surrounded Murarbaji on all sides. अभी क्या किया मुगल ट्रूप्स ने देखा कि दि-, अ, मुरारबाजी तो किसी से, किसी के दबाव में आ ही नहीं रहे हैं, कोई उन्हें रोक ही नहीं पा रहा है, तो उन्होंने क्या किया, मुरारबाजी को इस चारों तरफ से घेर लिया। Just then Diler, Diler Khan shouted, wait, hold back your swords. तभी दिलेर खान ने क्या बोला, चिल्ला के बोला कि रुको, अपनी तलवार रोको। The Mughal troops halted. किसको बोला अपनी तलवार रोको? जो मुगल, अ, के सोल्जर्स, अ, थे ना, अ, मुरारबाजी को जिन्होंने सराउंड, अ, घेराव डाला था, वो सोल्जर्स को दिलेर खान ने बोला कि रुको, अपनी तलवार रोको, अटैक मत करो। The Mughal troops halted and move back a little. ये अपने सरदार का उन्होंने, अ, आदेश सुना और वो रुक गए और थोड़ा पीछे हो गए। Then Diler Khan addressed Murarbaji. फिर दिलेर खान ने मुरारबाजी से कहा, Until now I have not seen a swordsman like you. You come over to our side, I promise you complete safety. मैंने अभी तक तुम्हारे जैसा तलवारबाजी में तलवार नहीं देखा, तलवारबाज नहीं देखा। तुम हमारे साइड आ जाओ, मैं प्रॉमिस करता हूँ कि तुम्हारी पूरी सुरक्षा रखी जाएगी, तुम्हें पूरी सेफ्टी मिली जाएगी। The emperor will make you a sardar and reward you with a jagir. आप हमारे साइड में आ जाओ, हमारे जो एम्परर है वो आपको सरदार बनाएँगे और आपको रिवॉर्ड में यानी प्राइज में क्या देंगे, जागीर देंगे। His eyes red with anger, Murarbaji said in return. और ये सब सुनकर मुरारबाजी की आँखें गुस्से से लाल हो गई और मुरारबाजी ने क्या कहा, We are the loyal servants of Shivaji Maharaj. Who wants to buy safety from you? Why should we come over to your side? And who wants your emperor's jagir? क्या बोला मुरारबाजी ने गुस्से में दिलेर खान को, हम शिवाजी महाराज के लॉयल सरदार हैं। Who wants to buy, हमें तुमसे सेफ्टी खरीदने की कोई ज़रूरत नहीं है। कौन तुम्हारे साइड में आना चाहता है और कौन तुम्हारे एम्परर की, किस, किसको तुम्हारे एम्परर की जागीर चाहिए?
He then moved forward in the direction of Diler Khan and again started attacking his soldiers. वो फिर से दिलेर खान के साइड्स में आगे बढ़े। कौन आगे बढ़ा? मुरारबाजी आगे बढ़े और उनके सोल्जर्स से लड़ाई करने लगे। Diler Khan, who was seated in the howdah on the elephant's back, released an arrow which pierced Murarbaji neck. और दिलेर खान जो एलिफेंट पे बैठे थे, you can see children on page number 41, the picture has been given. वहाँ से उन्होंने दिलेर खान ने बाण एक ये छोड़ा, तीर छोड़ा, वो कहाँ पर लगा? मुरारबाजी के नेक पे लगा। His followers, और ये Murarbaji fell to the ground, और ये वो तीर लगते ही मुरारबाजी ज़मीन पर गिर पड़े। His followers lifted his dead body and took it back to the upper fort. और उनके जो फॉलोअर्स थे, उनके जो साथीदार थे, किसके? मुरारबाजी के, वो उनकी बॉडी, डेड बॉडी लेकर अपर फोर्ट में गए। What if one Murarbaji is fallen? We too are brave like him. We will fight with courage. Saying so, they began to fight again without losing heart. अभी मुरारबाजी की तो डेथ हो गई, लेकिन फिर भी ये जो सोल्जर्स थे ये भी बहुत ब्रेव थे, ये भी बहुत लॉयल थे। उन्होंने क्या कहा, क्या हुआ अगर एक मुरारबाजी गिर गया, यानी वो नहीं रहे, उनकी डेथ हो गई, हम भी बहुत बहादुर है उनके जैसे, हम पूरी बहादुरी के साथ लड़ाई करेंगे। और ऐसा कहकर उन्होंने वो दुखी वहाँ पर खड़े नहीं रहे, दुख मनाते कि हमारे सरदार की डेथ हो गई, अभी हम क्या करेंगे, वो दुखी नहीं रहे, वो भी पूरी ब्रेवरी के साथ, पूरी ऑनेस्टी के साथ, पूरे लॉयल्टी के साथ लड़ाई करने गए। Shivaji heard the news with great sorrow. Shivaji Maharaj को ये न्यूज़ पता चली कि मुरारबाजी नहीं रहे, उन्हें बहुत बुरा लगा। He knew that he could hold each one of his forts against the Mughal army for at least more than a year. उन्हें पता था कि मैं, मैं मेरे जितने फोर्ट्स मुगल्स के कस्टडी में है उन्हें मैं वापस तो ले लूँगा, लेकिन उसके बिहाफ में मुझे मेरे बहादुर जो मेरे सिपाही है, मेरे कंपेनियन है, मेरे साथीदार है, उनको गंवाना पड़ेगा। हमने पहले के भी चैप्टर्स में देखा था, हम्म, उनको गंवाना पड़ेगा। But he was unwilling to do so at the cost of his men who would die in this attempt. Okay, वो रेडी थे लड़ाई करने के लिए अपने फोर्ट्स मुगल से लेने के लिए, लेकिन ये उनकी, वो he was unwilling to sacrifice the life of his brave and loyal soldiers against against the cost of winning the forts from the Mughals.
Okay children, now we will stop here and in the next class we will finish it off this lesson and I'll give you the PDF of, of question answers that has been given on page number 49. Okay? Okay. Bye children. Have a nice day.